बच्चों, कैसे हैं आप लोग? कैसी चल रही है आप लोगों की पढ़ाई? आशा करता हूँ आप लोगों की पढ़ाई बहुत बढ़िया से चल रहा होगा। इससे पहले भी हमने एक वीडियो बनाया हुआ है आप लोगों के इस चैप्टर का, chapter 2 का, component of foods class 6 के साइंस का चैप्टर है। तो जिन बच्चों ने उसको वीडियो को नहीं देखा है, आप लोग वीडियो को देख लीजिएगा और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि जो भी वीडियो अपलोड होगा टाइमली आप लोगों को मिलता रहेगा और टाइमली आप लोग अपनी पढ़ाई को कर सकें। तो इससे पहले हमने ये देखा था कि जो है फूड में जो है तीन जो है मेन न्यूट्रिएंट होते हैं, जिसको हम कार्बोहाइड्रेट, ठीक है, फैट एंड प्रोटीन, ये जो है तीन जो है मेन न्यूट्रिएंट होते हैं, ठीक है। इसके अलावा भी और भी न्यूट्रिएंट्स होते हैं जैसे कि विटामिन्स, मिनरल्स, और इसके बाद जो है डाइटरी फाइबर एंड जो है वाटर, ये सभी जो है बॉडी को, बॉडी के लिए जो है रिक्वायर्ड होती है। लेकिन अभी हम इस तीन के बारे में हम डिस्कस करेंगे, कार्बोहाइड्रेट, फैट एंड प्रोटीन। तो अब हम ये देखेंगे कि जो है इसको कैसे जो है हम आइडेंटिफाई करेंगे कि किस किस जो है फूड में कार्बोहाइड्रेट है, किस में फैट है और किस में प्रोटीन है। तो इसके लिए जो है कुछ हमें जो है एक्सपेरिमेंट करना पड़ेगा। और आपको पता है कि जब भी कोई एक्सपेरिमेंट हम करते हैं तो उसके लिए जो है हमें कुछ चीज़ों की ज़रूरत होती है। जैसे कि इसको जो है टेस्ट करने के लिए हमें तीन चार चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। एक तो आपको ज़रूरत पड़ेगा सॉल्यूशन ऑफ आयोडीन, ठीक है। दूसरा जो है आपका copper sulphate and caustic soda. इसके अलावा जो है आपको टेस्ट ट्यूब जो है, टेस्ट ट्यूब्स जो है शीशे की जो है नली होती है, जैसे कि इस टाइप का होता है, ठीक है। आपको मार्केट में ये इजीली जो है मिल जाएगा या स्कूल में भी आप एक्सपेरिमेंट जो है कर सकते हैं। तो अब, अब हम ये देखते, ये जो है एक एक जो है चेक करेंगे कि कैसे जो है इसमें हम चेक करेंगे कि किसी खाने में कार्बो, किसी फूड प्रोडक्ट में जो है कार्बोहाइड्रेट है, फैट है या जो है प्रोटीन है, ठीक है। तो इसके लिए जो है if the required solution are not available are readymade form, अगर जो है आपको सोल्यूशन ऑफ आयोडीन या कॉपर सल्फेट नहीं होगा तो आप जो है टीचर की हेल्प से भी जो है इसको प्रिपेयर कर सकते हैं। ठीक है, तो अब हम जो है कार्बोहाइड्रेट्स के बारे में एक एक करके जो है देखेंगे कि कार्बोहाइड्रेट्स को कैसे हम जो है चेक करेंगे कि किसी फूड प्रोडक्ट में जो है, चाहे वो जो है प्रिपेयर्ड फूड हो या रॉ है, उसमें जो है कार्बोहाइड्रेट जो है है। ठीक है, तो कार्बोहाइड्रेट एक्चुअली होता क्या है? तो the the main carbo the name carbohydrates, the main carbohydrates found in our food are the form of starch and sugar. ये जो कार्बोहाइड्रेट होता है ये स्टार्च एंड शुगर के फॉर्म में होता है। ठीक है, तो बेसिकली अगर पूछा जाएगा कि कार्बोहाइड्रेट है क्या, तो आप ये बोल सकते हैं कि carbohydrate is a form of starch and sugar. ठीक है, अब जो है हम चेक करेंगे तो take a small quantity of a food item or a raw ingredient, जैसे कि कोई भी प्रिपेयर्ड फूड है या जो है रॉ इंग्रेडिएंट है, तो जैसे कि आप पोटैटो को ले सकते हैं, ठीक है, जिसको आलू जो है आप ले सकते हैं। ठीक है, आलू जैसे कि आधा कटा हुआ, जैसे ये जो है पोटैटो, ठीक है, हाफ कट जो है आपने इसको ले लिया। ठीक है, put two three drop of iodine solution. अब इसके ऊपर जो है दो या तीन ड्रॉप जो है ये जो है सॉल्यूशन ऑफ जो आयोडीन जो है इसके ऊपर जो है डालना है। तो जैसे ही आप इसके ऊपर आयोडीन सॉल्यूशन डालेंगे और जो है keep it for some time, कुछ देर के लिए इसको आप छोड़ दीजिए, तो क्या ऑब्जर्व करेंगे कि ये जो है ब्लू ब्लैक में जो है इसका कलर जो है टर्न हो जाएगा। इसका कलर किसमें टर्न होगा? ब्लू, ब्लू में या ब्लैक में, ब्लूइश या ब्लैकिश जो है इसका कलर चेंज हो जाएगा। तो अगर जो है ये इसका कलर जो है ब्लू एंड ब्लैक में चेंज होता है, it indicates that it contains starch. ठीक है, जैसे कि इसमें स्टार्च होता है तो इससे हमें ये पता चल गया कि पोटैटो में जो है स्टार्च होता है। इसी प्रकार से अगर कोई फूड, जैसे कि आपने राइस मान लीजिए प्रिपेयर्ड राइस आपने ले लिया है, ठीक है, तो उसको जो है आप इस टेस्ट ट्यूब में जो है डाल दीजिए। ये जो टेस्ट ट्यूब आपका है इसमें आप जो है इसको डाल दीजिए एंड राइस को जो है आप थोड़ा सा उसको क्रश कर दीजिए, ठीक है, क्रश करके पेस्ट बना दीजिए, इसके अंदर डाल दीजिए, ठीक है, एंड उसके ऊपर दो तीन ड्रॉप जो है आप इसके अंदर डाल दीजिए। तो ये जो है ब्लू और ब्लैक में कन्वर्ट हो जाएगा। तो अगर ब्लू या ब्लैक में कन्वर्ट होता है इट मीन्स जो है इसमें स्टार्च है, this food item contains starch. अगर इसमें चेंज नहीं होता है, कभी मान लीजिए इसके अलावा अगर आप कोई फूड प्रोडक्ट्स लिए हैं या कोई रॉ, अ, जो है फूड लिए हैं, तो उसमें अगर ये ब्लू या ब्लैक चेंजिंग कलर नहीं होता है after putting the 2-3 drop of iodine, इसका मतलब कि उसमें स्टार्च नहीं है, यानी इट मीन्स कार्बोहाइड्रेट नहीं है। ठीक है, क्लियर। तो एक हमने ये देख लिया कि कैसे हम ये पता करेंगे किसी भी चीज़ में कि कार्बोहाइड्रेट है कि नहीं है। वेरी सिंपल है, उसमें जो है 2-3 ड्रॉप आयोडीन सोल्यूशन डाल देना है। अगर उसका कलर चेंज हो जाएगा, ब्लू या ब्लैक हो जाएगा, इट मीन्स जो है वो जो है स्टार्च उसमें अवेलेबल है। नेक्स्ट अभी हम देखेंगे टेस्ट फॉर प्रोटीन। ठीक है, टेस्ट फॉर प्रोटीन। तो जिन बच्चों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं, आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि टाइमली जो है वीडियो आप लोगों को मिलता रहेगा। और हमारा एक साइट है W W W dot full expand, F U double L full E X P A N D dot com. ठीक है, जो भी हम एक्सरसाइज कंप्लीट करते हैं, जो भी चैप्टर हम कंप्लीट करते हैं, उसके एक्सरसाइज का आंसर जो है हम अपने साइट पे अपलोड कर देते हैं, वहाँ से जा कर के टाइमली आप लोग अपनी पढ़ाई को कर सकते हैं। ठीक है, अब हम देखते हैं टेस्ट फॉर प्रोटीन। प्रोटीन का टेस्ट हम कैसे करेंगे? तो take a small quantity of food items for testing. If the food you want to test is a solid, you need to make a paste or a or powder it. ठीक है, जैसे कि अगर कोई सॉलिड फॉर्म में है, ठीक है, तो उसको पाउडर फॉर्म में, पाउडर फॉर्म में चेंज कर लीजिए या उसका जो है पेस्ट बना दीजिए। ठीक है, अगर उसमें जो है उसका पेस्ट जो है बना दीजिए। उसके बाद जो है क्या करेंगे, put some of this a clean test tube. ठीक है, एक जो है टेस्ट ट्यूब, साफ सुथरी टेस्ट ट्यूब होनी चाहिए, जैसे कि आपने ये जो है टेस्ट ट्यूब आपने ले लिया। Add 10 drop of water to it. ठीक है, और इसमें आप जो भी आपने इसको किया है पाउडर इसमें डाल दीजिए, या पेस्ट जो है जो ये अपने सॉलिड को क्रश करके बनाया इसमें डाल दीजिए। And add 10 drop of water to it and shake the test tube. इसमें 10 ड्रॉप जो है क्या डाल दीजिए, वाटर डाल दीजिए और बढ़िया से सेक कर दीजिए, उसको मिला दीजिए। Now using a dropper add 2 drop of solution of copper sulphate. ठीक है, अब जो है हमें इसमें 2 या 3 ड्रॉप जो है कॉपर सल्फेट डालना है, ठीक है, सी यू एस ओ फोर इसका फार्मूला होता है, लेकिन अभी आप लोग फार्मूला में कंफ्यूज हो जाएंगे, हम ऐसे ही लिखते हैं 2 ड्रॉप कॉपर सल्फेट, ठीक है, and 10 drop of solution of caustic soda, और इसमें जो है 10 ड्रॉप जो है कास्टिक सोडा भी डालना है, इसको भी डालना है, ठीक है, दोनों को डालना है। 2 ड्रॉप जो है आपका copper sulphate and 10 drop जो है कास्टिक सोडा हम इसमें डाल देंगे, ठीक है। To the test tube, shake well and let the test tube stand for a few minutes. अब इसको खूब बढ़िया से आपको मिक्स कर देना है। मिक्स करके जो है, जो है कुछ देर के लिए आपको छोड़ देना है। Did the content of the test tube turn violet? A violet colour indicates presence of protein. अगर इसका कलर जो है चेंज होकर के वायलेट आ गया, इसका मतलब कि इस प्रोटीन है, इस फूड प्रोडक्ट में जो है प्रोटीन है, ठीक है। तो इस तरह से हम जो है ये अभी हमने देखा कि किसी भी चीज़ में हमें प्रोटीन को अगर चेक करना है तो हम क्या करेंगे कि पहले तो अगर वो सॉलिड फॉर्म में होगा तो उसको क्रश करके पाउडर या पेस्ट फॉर्म में बना लेंगे। पेस्ट फॉर्म में बनाने के बाद उसमें जो है 10 ड्रॉप जो है वाटर डालेंगे और उसको बढ़िया से मिला देंगे। देन जो है 2 ड्रॉप ऑफ कॉपर सल्फेट डालेंगे। उसके बाद जो है आफ्टर that 10 drop जो है कास्टिक सोडा डालेंगे। इतना करने के बाद इसको हम बढ़िया से मिलाएंगे। मिलाने के बाद अगर इसका कलर चेंज होकर वायलेट आ जाता है, it means ये जो है फूड प्रोडक्ट में जो है प्रोटीन है। और अगर कलर जो है वायलेट नहीं आता है, it means जो है इसमें प्रोटीन नहीं है। क्लियर? अब हम देखेंगे टेस्ट फॉर फैट। इसका नोट्स जो है आप लोगों को अलग से जो है हमारे साइट पे मिल जाएगा। टेस्ट फॉर फैट। अब हम फैट का टेस्ट करेंगे कि इस जो है फैट का, जैसे कि हमने ये देखा कार्बोहाइड्रेट का हमने टेस्ट कर लिया, प्रोटीन का कर लिया, अब जो है फैट का हम टेस्ट करेंगे। तो take a small quantity of food item, wrap it in a piece of paper and crush it. देखिए जैसा कि आप एक मूंगफली का दाना ले लीजिए, ठीक है, मूंगफली के दाने को क्या कीजिए कि आप पेपर के अंदर में फोल्ड करके उसको क्रश कर दीजिए। तो क्रश करेंगे तो क्या होगा, उसमें से ऑयल निकलता है। जैसे कि वो ऑयली होता है तो उसमें जो है पेपर में जो है ऑयली निकल जाएगा, ऑयल जो है उस पर लग जाएगा और वो ऑयल जो है सूखेगा नहीं। It means ये शो करेगा, अगर वाटर होगा, अगर जो है आप उसको कुछ देर के लिए छोड़ देंगे तो वो सूख जाएगा, लेकिन वो ऑयल होता है वो जो है नहीं सूखेगा, ठीक है।
और जो है उसको धीरे से जब खोलेंगे तो देखेंगे उसमें आयली जो है होता है, ठीक है। Does it have an oily patch? Yes. Hold the paper against light. Are you able to see the light faintly through this patch? तो उसमें क्या होगा, लाइट जो है हेजी दिखाई देगा, ठीक है। ये आप घर में भी कर सकते हैं, जैसे कि आप जो है ग्राउंड नट, ग्राउंड नट का एक दाना ले लीजिए, ठीक है। पेपर, जैसे कि पेपर को लीजिए, पेपर के बीच में इसको जो है फोल्ड कर दीजिए, जैसे कि मैं आपको अभी जो है बताता हूँ, जैसे कि ग्राउंड नट यहाँ पे लेकर के पेपर के अंदर ऐसे फोल्ड कर दीजिए, फिर उसको जो है दबा दीजिए, उंगठे से ही दबा दीजिए, तो आप देखेंगे कि इस पेपर के ऊपर जो है आयली पैचेज हो जाएंगे, ठीक है। तो ये शो करता है कि जो है उसमें आयल होता है, तो आयली अगर है तो it means कि उसमें जो है फैट है, ठीक है। अब जो है ये जो है a oily patch on paper shows that the food item contains fat. The food items may sometimes contain a little water, और उसमें कभी-कभी जो है पानी भी हो सकता है। Therefore after you have rubbed an item on paper let the paper dry for a while. उसको जो है ड्राई के लिए छोड़ दीजिए, सूखने के लिए। If there were any water that may have come from food it would dry up. अगर पानी होगा तो वो जो है सूख जाएगा। If no oily patches so if no oily patches shows up after this the food item does not contain any fat. अगर जो है उसमें जैसे कि दूसरा जो है अगर आप कोई भी लेते हैं, आई जो है फूड लेते हैं या रॉ मटेरियल लेते हैं, उसको आप क्रश करते हैं, क्रश करने के बाद अगर आप उसको छोड़ देते हैं तो वो जो है कुछ देर के बाद अगर सूख जाता है, it means उसमें जो है पानी है। अगर ऑयली पैचेस नहीं आते हैं तो, तो what do these test shows. ये जो है टेस्ट अभी जो हमने तीन टेस्ट जो है किए हैं, कार्बोहाइड्रेट का, फैट का एंड प्रोटीन का, तीन हमने टेस्ट जो है किए है। ये क्या शोज करता है कि जो है are protein and starch present in all the food items. क्या ये कार्बोहाइड्रेट हर फूड आइटम्स में होते हैं? नो, ऐसा ज़रूरी नहीं है कि कार्बोहाइड्रेट हर फूड आइटम्स में हो और फैट जो है हर फूड आइटम्स में है और प्रोटीन जो है हर फूड आइटम्स में, ये ये जो है ऐसा नहीं हो सकता। Does a food item contain more than one nutrient? Yes, किसी किसी फूड आइटम्स में जो है कार्बोहाइड्रेट्स भी हो सकता है, थोड़ा सा प्रोटीन भी हो सकता है और फैट भी हो सकता है। अभी हम आगे उसका डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो we tested food items for three nutrient, carbohydrate, protein and fat. तीन हमने टेस्ट किया। There are some other nutrients like vitamins and minerals, ठीक है। इसके अलावा जैसा कि हम जानते हैं कि फूड में जो है विटामिन्स एंड मिनरल्स भी होते हैं। ठीक है, अब जो है ये चीज़ें जो है जो हमने स्टडी किया है, carbohydrate, fat, protein, vitamin and mineral, ये हमारी बॉडी को क्या करते हैं, क्या ज़रूरत है, ये जो है नेक्स्ट क्लास में हम इसको डिस्कस करेंगे। तो जिन बच्चों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि वीडियो टाइमली आप लोगों को मिलता रहेगा। Okay, thank you.